तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है उसका सिक्स्थ वीडियो है, यानी कि छठा वीडियो, जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वी वी आई है। ठीक, तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, समझ कर पहले अपने हिसाब से आंसर दीजिएगा, फिर मेरे आंसर से मिलाइएगा और लास्ट में आप अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं। ठीक, तो चलिए हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझना है और उसी के साथ उसका आंसर, सही आंसर याद करते चलना है, जो कि मैं आप लोग को बताऊंगी। ठीक, तो चलिए।
हाँ, तो देखिए यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और चैप्टर का नाम ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है बाग़-ओ-बहार। ठीक, ये आप लोगों के चैप्टर नंबर सिक्स का नाम है बाग़-ओ-बहार। राइटर कौन है इस चैप्टर के? मैं आप लोगों को ऑलरेडी चैप्टर पढ़ा रही थी तभी बताई थी कि इस चैप्टर के जो राइटर हैं वो है मीर अमन दहलवी। तो देखिए जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि बाग़-ओ-बहार का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है। ये जो चैप्टर है बाग़-ओ-बहार, इसका ताल्लुक़, इसका संबंध किस कैटेगरी से है? मजमून से है कि अफसाना से है कि दास्तान से है कि इंशाइया से है? आप लोग को यही बताना है। मतलब ये जो चैप्टर है बाग़-ओ-बहार, ये क्या है? एक मजमून है कि अफसाना है कि दास्तान है कि इंशाइया है, यही आप लोग को बताना है। तो फटाफट बताइए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, दास्तान। बाग़-ओ-बहार ये जो है ना चैप्टर, ये एक दास्तान है और दास्तान किसे कहते हैं ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी। तो आप लोग हमें कमेंट में बताइए कि दास्तान किसे कहते हैं। बहुत ज़्यादा आसान है, चलिए मैं ही बता दे रही हूँ। दास्तान बहुत ही लंबी कहानी, एकदम तवील कहानी जिसको एक ही बैठक में नहीं पढ़ा जा सकता है, उसको कहते हैं दास्तान। दूसरा सवाल है कि अंधे फ़कीर का ताल्लुक़ किस मुल्क से था। ये जो आप लोगों के बुक में दास्तान दिया गया है बाग़-ओ-बहार, इसमें कहानी बताई गई है, तो इस कहानी में जो अंधा फ़कीर है उसका संबंध किस मुल्क से है, किस देश से है? तो ऑप्शन ए में है चीन, बी में है दास्तान, सी में है इराक़ और डी में है ईरान। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हिंदुस्तान। वो अंधा फ़कीर हिंदुस्तानी रहता है। ठीक है, तो ये आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो गया राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि बाग़-ओ-बहार किसकी तसनीफ़ है, किसका लिखा हुआ है बाग़-ओ-बहार? तो अभी मैं आप लोगों को बताई ना कि मीर अमन दहलवी का लिखा गया है, तो option number D is your right answer. आगे बढ़ते हैं, चौथा सवाल है बाग़-ओ-बहार का सन इशाअत क्या है। मतलब बाग़-ओ-बहार ये जो कहानी, ये दास्तान है, सॉरी ये क्या है, एक दास्तान है। तो ये दास्तान कब, कब इसकी इशाअत हुई, कब ये प्रकाशित हुआ? ऑप्शन ए में है 1803, बी में है 1804, सी में 1805 और डी में है 1806। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1804 में बाग़-ओ-बहार को प्रकाशित किया गया, इस दास्तान को प्रकाशित किया गया। आगे बढ़ते हैं, पाँच नंबर सवाल है कि बाग़-ओ-बहार कहाँ लिखी गई? ऑप्शन ए में है हिंदू कॉलेज, बी में है लाहौर में, सी में है फोर्ट विलियम कॉलेज और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा option number C, Fort William College में बाग़-ओ-बहार नाम का दास्तान लिखा गया था।
आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्स है कि बाग़ बहार किस किताब का तर्जुमा है। बाग़ बहार जो है ना ये ट्रांसलेट किया हुआ है, तो ये किस किताब से ट्रांसलेट किया गया है, किस किताब से तर्जुमा किया गया है। तो देखिए ऑप्शन ए में है चहार दरवेश, बी में है गंज खूबी, सी में है अखलाक मोहसनी और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चहार दरवेश। ये भी आप लोगों को मालूम होगा, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। चहार दरवेश का तर्जुमा है बाग़ बहार। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बाग़ बहार पर मुसन्निफ़ को कितने रुपए का इनाम मिला था। बाग़ बहार लिखने पर इसके जो राइटर है, लेखक, उनको कितने रुपए का इनाम मिला था। ऑप्शन ए में है दो सौ, बी में है तीन सौ, सी में है चार सौ और डी में है पाँच सौ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर कितना, डी, पाँच सौ रुपये का इनाम मिला था मीर अमन दहलवी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है कि बाग़ बहार में कितने दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है। ऑप्शन ए में है एक, बी में है दो, सी में है तीन और डी में है चार। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, चार। और विजुअली बात है कि ये जो बाग़ बहार नाम का दास्तान है ये चहार दरवेश का जो किताब है, वो जो दास्तान है उसका तर्जुमा किया गया है, ट्रांसलेट किया गया है। तो चहार दरवेश में चार दरवेशों के किस्सा को, वाक़यात को बयान किया गया है। तो बाग़ बाग़ बहार में भी क्या होगा, चार दरवेशों के वाक़यात को बयान किया जाएगा। तो चहार दरवेश मतलब क्या, चार दरवेश, चार दरवेश के वाक़ात को बयान किया गया है और उसी का उर्दू में तर्जुमा किया गया है बाग़ बहार। तो बाग़ बहार में भी चारे दरवेश का वाक़ात को बयान किया जाएगा ना। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग़ बहार जैसी किताब तर्जुमा किया। मीर किसकी ख्वाहिश पर, किसके कहने पर, किसकी ख्वाहिश थी कि मीर अमन दहलवी जो है ना बाग़ बहार नाम का ये जो किताब है उसका तर्जुमा किए थे। तो देखिए ऑप्शन ए में है अल्लामा इकबाल, बी में है शिबली नमानी, सी में है जॉन गिलक्रिस्ट और डी में है कार्ल मार्क्स। तो इसका सही जवाब क्या होगा, आप लोग को मालूम भी होगा, option number C John Gilchrist की ख्वाहिश पर मीर अमन जो है ना बाग़ बहार जैसी किताब का तर्जुमा किए, ट्रांसलेट किए। ठीक, तो ये हो गया आप लोगों का option number C right answer. आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है कि शहज़ादे के वालिद और मलिक सादिक के दरमियान क्या रिश्ता था। तो दोस्ती था। शहज़ादा जो था, इस इक़्तिबास में जो आप लोग का चैप्टर दिया गया है उस कहानी में बताया गया है कि शहज़ादे के जो पिताजी रहते हैं, जो कि पुराने वाले बादशाह और मलिक सादिक के बीच दोस्ती रहती है बहुत पुराना। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि शहज़ादा, एक मिनट यहाँ पर मिस प्रिंट हो गया है, शहज़ाद सिर्फ लिख दिया गया है। शहज़ादा फ़कीर को कितनी अशरफिया देता है। शहज़ादा जो है ना ऐसे रहेगा, शहज़ादा, ठीक, लास्ट में ये हे रहेगा, यहाँ पर हे छूट गया है, ठीक है। तो शहज़ादा फ़कीर को कितनी अशरफिया देता है, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, एक अशरफी देता है मात्र वो शहज़ादा उस अंधे फ़कीर को, ठीक। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि बाग़ बहार के इस इक़्तिबास में किन किन मुल्कों का जिक्र है। जो आप लोग के बुक में दिया गया है बाग़ बहार दास्तान का एक टुकड़ा, एक कहानी, उसमें किन किन मुल्कों का जिक्र है आप लोग को यही बताना है। ऑप्शन ए में है हिंदुस्तान और इराक़, बी में है चीन माचीन और ईरान, सी में है चीन माचीन और हिंदुस्तान, और डी में है इराक़ और चीन माचीन। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, चीन माचीन और हिंदुस्तान का जिक्र किया गया है इस इक़्तिबास में, इस पार्ट में, इस खंड में आप बोल सकते हैं। ठीक, आगे है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि शहज़ादे को मलिक सादिक के पास कौन लेकर जाता है? शहज़ादे को मलिक सादिक के पास कौन लेकर जाता है? तो मुबारक लेकर जाता है। ये भी मैं आप लोग को बता चुकी हूँ। ये जो मुबारक है शहज़ादे के चचा का नौकर रहता है। शहज़ादा का जो चचा रहता है, जो कि शहज़ादे के पिताजी को धोखा देकर वो खुद बादशाह बन गया रहता है चीन माचीन का, तो उसी का ये जो मुबारक है नौकर रहता है और मुबारक ही शहज़ादे को मलिक सादिक के पास लेकर जाता है मदद मांगने के लिए। ठीक है, और वो जो मलिक सादिक रहता है वो क्या रहता है? जिन्नातों का बादशाह। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ, चैप्टर पढ़ा रही थी तो। ठीक है, तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो सारा क्वेश्चन आप लोग खुद से ही उसका आंसर दे पा रहे होंगे आई थिंक। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि शहज़ादा और मुबारक अंधे फ़कीर का पीछा करते करते कहाँ गए, मतलब कहाँ तक गए थे? यहाँ पर कहाँ तक गए थे, यहाँ पर भी टाइप गलत हो गया है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं ज़ुबान से ही बोल दे रही हूँ। शहज़ादा और मुबारक उस अंधे फ़कीर का पीछा करते करते कहाँ तक गए थे? तो महल तक गए थे। ठीक, उस पुरानी हवेली तक गए थे जो कि बहुत ज़्यादा पुरानी हो चुकी थी। और शहज़ादे को वो महल देखकर ऐसा लग रहा था कि ये जो महल है जब ये नया होगा ना तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा होगा। ठीक, तो वो ये सारी बात सोचता है शहज़ादा उस महल को देखकर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि शहज़ादा और मुबारक उस कागज़ की औरत के तलाश में कितने सालों तक परेशानियां सहते रहे? तो वो सात सालों तक जो है ना परेशानियां सहते रहे। शहज़ादा और मुबारक जब मलिक सादिक के पास गए रहते हैं तो मलिक सादिक वो बोलता है कि वो शहज़ादा का मदद करेगा, लेकिन वो भी अपनी शर्त रखता है। वो एक कागज़ निकाल कर देता है शहज़ादे को और बोलता है कि इस कागज़ पर जो लड़की का चित्र है इसको तुम ढूंढ कर लाओ, किसी भी हाल में इस लड़की को ढूंढ कर लाओ, तब मैं तुम्हारी मदद करूँगा। और उसी लड़की को ढूंढने के लिए शहज़ादा और मुबारक गए रहते हैं और लगभग सात सालों तक उस लड़की को ढूंढते ही रहते हैं, उधर उधर भटकते रहते हैं, लेकिन कहीं पर भी वो लड़की नहीं मिलती है और सात सालों तक परेशानियां उठाते हैं। और सात साल के बाद जब वो एक नगर में जाते हैं तो वहीं पर उनको वो अंधा फ़कीर मिलता है। ठीक, तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि मीर अमन दहलवी की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है दिल्ली, बी में है कलकत्ता, सी में है लाहौर और डी में क्या है, एक मिनट, डी ये है पटना। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली में मीर अमन दहलवी की पैदाइश हुई थी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि गंज खूबी किस किताब का तर्जुमा है? ये जो गंज खूबी नाम का किताब है ये किस किताब का तर्जुमा है, यानी कि किस किताब से इसको ट्रांसलेट किया गया है। तो ऑप्शन ए में है चार दरवेश, बी में है इखलाक मोहसनी, सी में है मीर तर्ज मरसे और डी में है बाग़ बहार। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, इखलाक मोहसनी का तर्जुमा है गंजे खूबी। ठीक, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन कि मीर अमन की फॉरेट विलियम सॉरी मीर अमन की फॉरेट विलियम कॉलेज में मुलाजमत कब हुई थी? कब ये फॉरेट विलियम कॉलेज में जाकर जॉब करने लगे थे, यही आप लोग को बताना है। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी गलत टाइप हो गया है, ये जो सात रहना चाहिए ना, इधर रहना चाहिए, सात जून सत्रह सौ पैंसठ, ये पाँच इधर रहेगा, पाँच मई अठारह सौ चार, नौ जून सत्रह सौ इक्यानवे और चार मई अठारह सौ एक। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एटीन का? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, चार मई अठारह सौ एक में जो है ना मीर अमन को फॉरेट विलियम कॉलेज में मुलाजमत मिल गई, यानी कि जॉब मिल गई। ठीक, तो ये हो गया आप लोगों का option number D right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि फॉरेट विलियम कॉलेज से मीर अमन को कितना रुपया माहनामा तनख्वाह मिलता था? उनको कितना रुपया महीना मिलता था? ऑप्शन ए में है बीस रुपया, सी बी में है तीस रुपया, सी में है चालीस रुपया और डी में है पचास रुपया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, चालीस रुपया महीना मिलता था फॉरेट विलियम कॉलेज से मीर अमन को। ठीक, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जिस्मानी माजूरी के सबब मीर अमन दहलवी फॉरेट विलियम कॉलेज से कब सबकदोश हुए? जिसमें बीमारी हो गई थी मीर अमन दहलवी को, शरीर में उनकी बीमारी हो गई थी, इस वजह से उनको फॉरेट विलियम कॉलेज से सबकदोश होना पड़ा, रिटायर होना पड़ा। तो वो कब रिटायर हुए थे यही आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में है अठारह सौ तीन, बी में अठारह सौ पाँच, सी में अठारह सौ नौ और डी में है अठारह सौ छः। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ छः। ये हो गया आप लोगों का सही ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कि बाग़ बहार किताब मुकम्मल कब हो चुकी थी? यही आप लोगों को बताना है कि बाग़ बहार ये जो किताब है लिख कर कब मुकम्मल तैयार हो चुकी थी। तो ऑप्शन ए में है अठारह सौ एक, बी में अठारह सौ दो, सी में अठारह सौ तीन और डी में है इनमें से कोई नहीं। डी जो है ना यहाँ पर रहना चाहिए कोई नहीं, बट कोई दिक्कत नहीं है, उधर चला गया है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ एक में जो है ना बाग़ बहार नाम का ये किताब लिख कर तैयार हो चुका था, मुकम्मल हो चुकी थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि बाग़ बहार किताब का नाम कब रखा गया? बाग़ बहार नाम का ये जो किताब है ना इसका नाम बाग़ बहार कब रखा गया? यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ कि बाग़ बहार नाम का ये जो किताब लिखा गया ना, तो शुरुआत में इसका नाम बाग़ बहार नहीं था, इसका नाम चहार दरवेश ही था, लेकिन फिर से इसको नाम बदल कर बाग़ बहार रखा गया। तो वही आप लोग को बताना है कि कब इसका नाम बदला गया और बाग़ बहार रखा गया। तो देखिए ऑप्शन ए में अठारह सौ एक, बी में अठारह सौ दो, सी में अठारह सौ तीन और डी में है अठारह सौ चार। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ दो। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि बाग़ बहार किताब मुकम्मल सूरत में पहली मरतबा किस हिंदुस्तानी छापाखाने से शाये हुआ? एक मिनट, शाये हुआ यहाँ पर है, ठीक। ये जो बाग़ बहार नाम का किताब है ये पूरी तरीके से पहली बार किस हिंदुस्तानी छापाखाने से प्रकाशित हुआ, यही आप लोगों को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है कलकत्ता, बी में है दिल्ली, सी में है इलाहाबाद और डी में है पटना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कि फॉर्ट विलियम कॉलेज की किताबों में सबसे ज़्यादा सूरत, एक मिनट यहाँ पर गलत, सबसे ज़्यादा मशहूर किस तसनीफ़ को शोहरत, यहाँ पर सॉरी सूरत लिखा गया है, शोहरत होना चाहिए। फॉर्ट विलियम कॉलेज की किताबों में सबसे ज़्यादा शोहरत, ये गलत रहेगा, यहाँ पर क्या रहेगा, शोहरत किस तसनीफ़ को हासिल हुई, कौन सी किताब को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली, कौन सा किताब सबसे ज़्यादा फेमस हुआ, तो उसका नाम है Bagh o Bahar. Option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थोड़ा मिस प्रिंट हो गया था, ये सूरत लिखा गया है, शोहरत होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। हाँ, मीर अमन की जागीर किसने ज़ब्त कर ली, यही आप लोग को बताना है। मीर अमर की जितनी भी जागीर थी, ज़मीन जायदाद, वो किसने जब्त कर लिया? तो ऑप्शन ए में है देखिए मीर मोहम्मद काजिम खान, सी में, बी में है सूरज सूरज मिल जाट, सी में है झलक बुक डिपो और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सूरज मिल जाट ने। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कि मीर अमन तलाश मुआज के सिलसिले में कहाँ गए थे? मीर अमन देहलवी जो है ना, वो जॉब की तलाश में, जॉब ढूंढने के लिए, नौकरी करने के लिए वो कहाँ चले गए थे? तो देखिए ऑप्शन ए में है दिल्ली, बी में है कलकत्ता, सी में है बम्बई और डी में है लाहौर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जो ऑप्शन है वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कलकत्ता गए थे मीर अमन देहलवी नौकरी की तलाश में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि किस्सा चहार दरवेश के लिखने वाले हैं कौन है? चहार दरवेश लिखने वाले हैं अमीर खुसरो। ये हो गया आप लोग का ऑप्शन नंबर सी सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कि बाग़ बहार किताब बरामद हुआ, बरामद हुआ कब बरामद हुआ था? तो देखिए ऑप्शन ए में है बारह सौ सोलह हिजरी, बी में है बारह सौ सत्रह हिजरी, सी में है बारह सौ अट्ठारह हिजरी और डी में है बारह सौ अट्ठारह। दोनों में बारह सौ अठारह, अच्छा यहाँ पर बारह सौ उन्नीस कर दे रहे हैं, ये जो है ना नाइनटीन कर दीजिए यहाँ पर बारह सौ उन्नीस, यहाँ पर गलती से दो बारह बारह सौ अठारह लिखा गया। ठीक, तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बारह सौ सत्रह हिजरी में बाग़ बहार किताब बरामद हुआ। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब।
तो ये था चैप्टर नंबर सिक्स का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।